नमस्कार श्रोता मित्रों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल रश्मि की दुनिया में। आज हम B S D G one seven five के असाइनमेंट के एक और प्रश्न का विश्लेषण करेंगे, जो कि इस प्रकार है। भारत में निर्गुण काव्य की परंपरा का परिचय देते हुए विशेषताओं पर प्रकाश डालिए, जिसका उत्तर है, भारत में निर्गुण काव्य परंपरा के परिचय और विशेषताएँ भारतीय साहित्य में निर्गुण काव्य परंपरा उन शास्त्रों और धार्मिक तत्वों को समाहित करती है, जिनमें प्राणी रहित ब्रह्म, निराकार ईश्वर और आत्मा की महत्वपूर्णता और उनके अद्वितीय स्वरूप का ज्ञान होता है। निर्गुण काव्य में क्या क्या होता है? आत्मा की महत्वपूर्णता, प्राणी रहित ब्रह्म, निराकार ईश्वर और उनके अद्वितीय स्वरूप का ज्ञान होता है। निर्गुण काव्य में निर्गुण काव्य की विशेषताएँ उनमें से एक है निर्गुण ब्रह्म की प्रशंसा। निर्गुण काव्य परंपरा में निर्गुण ब्रह्म की प्रशंसा और महत्वपूर्णता का महत्वपूर्ण भूमिका है। निर्गुण काव्य में निर्गुण ब्रह्म की प्रशंसा महत्वपूर्ण है। यह काव्य प्रणाली मानवता को यह शिक्षा देती है कि वास्तविकता से परे उच्चतम शक्ति और ज्ञान की प्राप्ति करनी चाहिए। हमें वास्तविकता से ऊपर उठकर उच्च ज्ञान, उच्चतम ज्ञान, श्रेष्ठ ज्ञान की प्राप्ति करनी चाहिए। दूसरा है आत्मा की महत्वपूर्णता। निर्गुण काव्य परंपरा में आत्मा की महत्वपूर्णता का स्थान श्रेष्ठ है। निर्गुण काव्य में आत्मा की महत्वपूर्णता को प्रमुख स्थान दिया गया है। यहाँ तक कि निर्गुण काव्य में मानवीय जीवन का उद्देश्य आत्मा को पहचानने और उसके साथ संयोग करने में होता है। निर्गुण काव्य में मनुष्य को मनुष्य को आवश्यक होता है उसके जीवन में अपने आत्मा को अच्छे से पहचान करके आत्मा के साथ अपने जीवन की जो संयोग संयोग होता है, संयुक्तता होता है, उसमें हमें आत्मा की गहराइयों में जाना पड़ता है। तीसरा है सांसारिक माया का खंडन। निर्गुण काव्य परंपरा में सांसारिक माया के अद्वितीय जाल छल का खंडन किया जाता है। निर्गुण काव्य में किसका खंडन किया जाता है? सांसारिक माया के अद्वितीय छल, उसका खंडन किया जाता है। हमें सांसारिक मोह माया से दूर होने की बात निर्गुण काव्य में बताया गया है। यहाँ तक कि काव्यकार निर्गुण ब्रह्म पर कि उसके परे सच्चे ज्ञान और आत्मा की महत्वपूर्णता को बताने के लिए सांसारिक जीवन की को मिथ्या ही बताते हैं। निर्गुण काव्य में सांसारिक जीवन को मिथ्या ही बताते हैं। चौथा है भक्ति और समर्पण। निर्गुण काव्य परंपरा में भक्ति और समर्पण के माध्यम से निर्गुण ब्रह्म की उपासना की जाती है। काव्यकार उन भक्ति योग गुणों की प्रशंसा करते हैं जो मानव जीवन को आत्मा के संग जीने में मदद करती है। पांचवा है अद्वितीयता का उद्घाटन। अद्वितीयता का उद्घाटन। निर्गुण काव्य में अद्वितीयता की महत्वपूर्णता, महत्वपूर्ण भूमिका होती है। यह काव्य प्रणाली मानव जीवन को सांसारिकता से ऊपर उच्चतम सत्य की प्राप्ति करने का मार्ग बताती है। अद्वितीयता यानी संसार से ऊपर उठकर सांसारिक मोह माया से ऊपर जो ऊँचा स्थान होता है, उसकी प्राप्ति का मार्ग बताती है। आध्यात्मिक ज्ञान के माध्यम से उन्नति। निर्गुण काव्य परंपरा में आध्यात्मिक ज्ञान के माध्यम से मानव जीवन की उन्नति की जाती है। काव्यकार उन ज्ञानी मानवों की महत्वपूर्णता को बताते हैं जो आत्मा के साथ जीने जीने के लिए समर्पित करते हैं। काव्यकार उन ज्ञानी मानवों की महत्वपूर्णता को भी, भी बताते हैं जो आत्मा के संग जीने की के लिए समर्पित है। और एक विशेषता है उपनिषदों के सिद्धांत का प्रसार। निर्गुण काव्य परंपरा में उपनिषदों के सिद्धांतों का प्रसार होता है। काव्यकार निर्गुण ब्रह्म के अद्वितीय स्वरूप और आत्मा के महत्व को उपनिषदों की शिक्षा के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं। निर्गुण काव्य में निर्गुण ब्रह्म के अद्वितीय स्वरूप को और आत्मा के महत्व को उपनिषदों की शिक्षा के माध्यम से प्रस्तुत करते हैं। सरलता और संवाद का माध्यम। निर्गुण काव्य में जो सरलता होता है और संवाद होता है, वो निर्गुण काव्य की परंपरा को जानने का एक और माध्यम है। काव्यकार आत्मा की प्राप्ति के मार्ग को सरल और साहसी भाषा में प्रस्तुत करते हैं, जिसमें मानव जीवन को सहजता से उच्चतम आदर्शों तक पहुँचने का प्रयास किया गया है। भारतीय साहित्य में निर्गुण काव्य परंपरा ने मानवीय जीवन को उच्चतम आदर्शों और आध्यात्मिकता की ओर प्रेरित किया है। भारतीय साहित्य में निर्गुण काव्य की परंपरा महत्वपूर्ण स्थान लेती है। यह हमें आध्यात्मिकता की ओर प्रेरित करती है। यह परंपरा निर्गुण ब्रह्म की अद्वितीयता और आत्मा का महत्व को बताती है और मानवीय जीवन को आध्यात्मिक उन्नति की दिशा में आगे बढ़ने का प्रयास कराती है।
आशा करती हूँ इससे B H D G one seven five के असाइनमेंट में आपको कुछ मदद हुआ होगा। इसी तरह से आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिएगा। धन्यवाद श्रोता मित्रों।